हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका दोस्त desinuskheuttrakhand YouTube channel से। दोस्तों, आज आपके सामने ये जो नुस्खा पेश कर रहा हूँ ये बहुत ही उपयोगी है और आजमाया हुआ नुस्खा है। इस नुस्खे को जिसने भी प्रयोग करा है उसको उसकी बीमारी से निजात मिला है। जैसे कि किसी को अगर दर्द वगैरह है, किसी भी प्रकार का दर्द है, तो वह उस दर्द का ये नाश करने वाला नुस्खा है। अगर आप इस प्रकार से बनाकर खाते हैं तो आप इसको देख कर पता लगा सकते हैं किस प्रकार का नुस्खा है। और जिन भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो है, जो चम्मच इसमें है, ये सुरंजान श्री है, मीठे सुरंजान, ये अश्वगंधा है। और दोस्तों इसमें दालचीनी का पाउडर लिया है, ये जो आप लाल कलर में देख रहे हैं, ब्राउन में, ये दालचीनी है। ये सौंठ है जो सूखी अदरक के नाम से जाना जाता है। ये मेथी है, देसी मेथी का पाउडर है ये। और ये पीली जो भाग है ये हल्दी का है। हमने इन दवाइयों का जड़ी बूटी का समावेश लिया है और हमने ये शिलाजीत ली है, ये 10 ग्राम शिलाजीत है। तो हमने इन सब दवाइयों का पाउडर बनाया है। सब दवाइयाँ हमने हल्दी, अश्वगंधा, दालचीनी और सौंठ, मेथी, ये सब हमने पचास पचास ग्राम लिए हैं। और हमने इसमें दालचीनी का प्रयोग 20 से 25 ग्राम के बीच में हमने लिया है और 10 ग्राम हमने शिलाजीत ली है। इसमें हमने इन सब दवाइयों को, जड़ी बूटियों को अलग अलग कूटने के बाद में फिर इसका वजन करके हमने इसका पचास पचास ग्राम, ग्राम मिश्रण बनाया है और 20 ग्राम में हमने इसमें दालचीनी ली है, दालचीनी का पाउडर। अब हमने इन सबको आपस में मिश्रण को मिला लिया है। मिलाने के बाद में दोस्तों अब इसके अंदर जो शिलाजीत होगा, शिलाजीत को हम गर्म पानी में हल्का सा इसको घोल लेंगे ताकि वह एक तरल पदार्थ सा बन जाए, लिक्विड बन जाए। लिक्विड बनने के बाद में इस शिलाजीत को हम इसके अंदर मिला देंगे। मिलाने के बाद में हम इसको खरल में डाल के इसको एक जान कर लेंगे ताकि इस शिलाजीत की मात्रा जो है वो पूरी औषधियों में समभाग आपस में मिल जाए। मिलने के बाद में फिर हम इसको धूप में सुखा लेंगे, जो ताकि जो हमारा शिलाजीत का चिपचिपापन है वह भी ख़त्म हो जाए और वह अच्छी तरह से सूख हो जाए, जिससे कि वह ख़राब ना हो। तो अब हम इसको, जब इसका ये हमारा पाउडर बन जाएगा, हमारा बिल्कुल सूखा पाउडर हो जाएगा, तब हम इसको आधी चम्मच की मात्रा में हम इसका सेवन कर सकते हैं, दूध से या पानी से। अपनी वो अगर आपके पास दूध है तो आप दूध से सेवन कर सकते हैं, नहीं तो आप पानी से भी सेवन कर सकते हैं सुबह शाम, सुबह शाम आधी चम्मच की मात्रा में। आधी चम्मच की मात्रा में यानी कि आपका तकरीबन ढाई से तीन ग्राम की मात्रा में आप सुबह सेवन करें दूध के साथ में या पानी के साथ, और ढाई से तीन ग्राम की मात्रा में आप शाम को सोते समय खाना खाने के एक डेढ़ घंटे बाद शाम को सोते समय लें और सुबह खाली पेट लें आप। खाना खाने से एक डेढ़ घंटे पहले, एक डेढ़ घंटे बाद ही आप कुछ खाएँ। तो आप देखेंगे कि आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, आपके ब्लड के अंदर, आपके खून के अंदर जो यूरिक एसिड की मात्रा ज़्यादा बढ़ी हुई है वह नॉर्मल होनी शुरू हो जाएगी और आपके दर्दों से आपको निजात मिलेगी। किसी भी प्रकार का दर्द है, चाहे साइटिका का, चाहे गठिया बाई का, चाहे जोड़ों में सूजन है, किसी प्रकार का दर्द है तो उसमें बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अगर आपके बाल झड़ते हैं तो उसमें बाल में भी आपके काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, बाल भी झड़ना कम होंगे। और हमने इसमें शिलाजीत का सेवन सेवन कराया है, यानी मिलाया है इसके अंदर, और दालचीनी है और सौंठ का मिलाया है, तो उससे आपकी ब्लड को पतलापन करेगा। और किसी के अगर लिंग में तनाव कम आता है या ब्लड का फ्लो कम आता है, इरेक्शन की दिक्कत है, तो उसमें भी ये बहुत अच्छा रिजल्ट दिखाएगा। अगर आपने चालीस दिन तक इसका प्रयोग कर लिया तो आपकी सेक्स पावर भी बूस्ट होगी और आपकी टाइमिंग में भी बहुत अच्छा इजाफा देखने को मिलेगा। यदि बुज़ुर्ग आदमी है, बुज़ुर्ग आदमी को भी उनको चलने फिरने में इस नुस्खे का प्रयोग करने के बाद में काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपको एक जवानी का अनुभव होना शुरू होगा। तो ये एक छोटा सा नुस्खा है जो दर्दों पर, दर्द, सभी प्रकार के दर्दों पर काम करेगा। आपके ब्लड जो शुगर की शुगर की डायबिटीज़ की दिक्कत है तो उसमें भी अच्छा काम करेगा और आपकी सेक्स पावर कम है तो उसमें भी ये बहुत अच्छा रिजल्ट दिखेगा। erectiel disfuncation की दिक्कत है तो उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करेगा। ये आजमाया हुआ नुस्खा है दोस्तों, कई मरीजों पे इसको आजमाया गया है, तब ये आपके सामने प्रस्तुत करा गया है। तो ये नुस्खा जो है ये कम से कम तीस से चालीस दिन का नुस्खा है ये। हमने ये सब चीज़ें पचास पचास ग्राम ली थी और दालचीनी बीस ग्राम ली थी और शिलाजीत हमने बीस ग्राम सॉरी दस ग्राम हमने मिलाई थी। तो आप इसको बनाएं और उसका प्रयोग करें। धन्यवाद।